प्लाजमेट यह क्या होता है एक्स्टा जो गुर्षूत्र होता है बैक्टिरिया के अंदर उसी को प्लाजमेट कहते हैं जैसे यह बैक्टिरिया है और यह बैक्टिरिया का गुर्षूत्र है यह बैक्टिरिया का गुर्षूत्र है तो इसी इस गुर्षूत्र से तूट करके एक अलग भाग यहाँ पे चला जाता है उसी को प्लाजमिट कहते है और जब यही प्लाजमिट क्या होता है वापस इसके साथ बाद में जुड़ जाता है तो उसे सिती को эпissement कहते हैं तो अतरिक्त गुड्सूत्र को ही plasmid कहते हैं ये bacteria में मिलता है और ये जो अतरिक्त गुड्सूत्र आया है जिसको धम plasmid कह रहे हैं ये मेन गुड्सूत्र से ही अलग हुआ भाए है और यही जब बाद में किसी कारण वास इससे दोबारा जुड़ जाता है में गुर्शुद्र से तब उस एसिती को एपिसों कहते हैं